नमस्कार दोस्तो अगर आपके घर में भी जल बराओ की समस्या या आपका घर जहां पर है वहां पर पानी भरता है तो सबाब भी कहगी आपके घर के अंदर भी पानी भरेगा अगर आपको ऐसी कोई भी समस्या है तो आप इस वीडियो को जरूर देखिए और अपने बिल्ड में आप जो है कॉलम भी बहुत ही आसानी से डलवा सकते हैं इस वीडियो को देखकर अगर आपको ये कोई भी काम करवाना है तो आप इस वीडियो को जरूर दखें आगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया लाइक नहीं किया और से नहीं किया तो आप प्लीज कर दीजिए यह देखिए आपके सामने दो मंजला इमारत है इस बिल्डिंग को उचा उठाया जागा क्योंकि यह काफी नीची हो चुकी थी गली से अभी आपको इस पूरे वीडियो में यही दिखाया जागा किस तरीके से इस बिल्डिंग को उठाया गया है और याद रखें इस काम में बहुत ही जो माहिर लोग है उनी से ही यह काम करवाया जाए इस वीडियो में जो लोग इस बिल्डिंग को उपर उठा रहे हैं वो बहुत ही माहिर और इंजिनियर ऐसे बंदे हैं जो की बहुत ही सपलता पुर्वक इस काम को करत इन्होंने बहुत सी बिल्डिंगों को इस तरीके से उपर उठवाया है और मेरा भी इनसे अच्छा खासा संपर्ख है अगर आपको इस काम की या इस किसी भी काम को करवाने की सोथ रहें तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए मैं आपका जवाब जरूर दूँगा देखें दोस्तो जेक के थुरू इस बिल्डिंग को लिप्टिंग किया जा रहा है बहुत ही अच्छी तरीके से कोई भी क्रेक नहीं आया है और बहुत ही अच्छी तरीके से इसको उठाया गया है तो दोस्तो आप वीडियो पूरा देखिए मेरे बहुत से वीडियो हैं जिसमें कि यह दिखाया गया है कि आप पुराने माकान में किस तरीके से पिलड डाल सकते हैं दोस्तो अगर आपको माकान में पिलड डरवाने हैं तो बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट किया कि सर मेरी बिल्डिंग जो दो तीन मंजिल चार जिल बनी है क्या मैं पिलर डाल सकते हूं दोस्तों अगर आपको कोई भी ऐसे सवाल का जवाब चाहिए तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और कोशिस की जाएगी कि पक्का आपके घर में पिलर डाले जा सके और बहुत ही आसानी से और उनका लोड आपके माकान बें आजाए ये काम बहुत ही अच्छी तरीके से किया जाता है ये देखिए इस माकान को किस तरीके से लिप्टिंग किया जा रहा है आपको दिखाई दे रहा है लगवल चार से पांच पिट इसको उचा उठाया गया है बहुत ही आशानी से उठाया गया है ये देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों बहुत ही चुनिंदा अच्छे लोगों से इस काम को किया करवाया गया है अगर आपको भी कोई ऐसा काम करवाना है तो आप मेरे यूटूब चैनल पर संपर्क कर सकते हैं या आपको अपने किसी भी प्रोडेक्ट का एटोटाइजमे यह देखिए पूरी बिल्डिंग को बहुत ही आसानी से उठाया गया है किसी प्रोकार का कोई भी क्रेक नहीं आया बहुत ही आसानी से अच्छी तरिके से इस काम को किया गया है जो खुब को अच्छी तरिके से आसानी से आसानी से अच्छी प्रोडेक्ट के गया है इस वीडियो को आपने देख लिया कि किस तरीके से एक माकान को लिप्टिंग के तुरू दो मंजिल इमारत है बहुत ही आसानी से उठवाया गया है अगर दोस्तों इस समंधित कोई भी आपका कमेंट हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं अपने माकान में प मेरे को कमेंट कर सकते हैं मैं आपको सजेशन दे सकता हूं और बता सकता हूं कहां से आपका काम ये बहुत ही अच्छी तरीके से होगा और दोस्तों मैं आपको एक बार फिर बताता हूं आपको कोई भी प्रोडेक्ट का अपना एटोटाइजमेंट करवाना है या मेरे चैन जब एकल दो खज़ाका